Hello everyone, welcome to Definite Success Pathshala. ये पाठशाला जहां आपके सिलेबस से रिलेटेड आपको सारी चीज़ें कराता है, वहीं कोशिश करता है कि भाई आपके लेखन वाचन में भी सुधार हो और आप बहुत सारी चीज़ों को जानें। तो मेरे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं हिंदी से संबंधित बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान आपको दूँ। तो इसी ज्ञान को आपको प्रदान करने के लिए अभी तक मैं आपको कई सीरीज़ दे चुकी हूँ, जिनमें हमने पर्यायवाची भी किए हैं, दोहे भी कर रहे हैं और साथ ही साथ हम मुहावरे भी करते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ मेरी कोशिश ये रहती है कि चाहे आपका लेखन हो चाहे वाचन हो, दोनों में ही बहुत ज़्यादा सुधार हो और आपका वाचन और लेखन काफ़ी प्रभावशाली रहे, क्योंकि ये दोनों ही चीज़ें कम शब्दों में ज़्यादा को बयां करने की बात करती हैं। तो इसमें एक बहुत प्रभावशाली चीज़ है दोहे। ठीक है, क्या है? दोहे। दोहे जो काफ़ी हद तक अगर आप इनको वाचन में इस्तेमाल करते हो तो भी आप प्रभाव छोड़ोगे और लेखन में इस्तेमाल करते हो तो भी प्रभाव छोड़ोगे। तो इसीलिए मैंने इन दोहों का संसार एक सीरीज शुरू करी है, जिसके ज़रिए आप बहुत हद तक चीज़ों को सीखेंगे। क्योंकि देखिए, दोहे हों, साखियाँ हों, शब्द हों, पद हों, रमैनी हों, छंद हों, ये सभी हम छोटी क्लासेस से पढ़ते चले आते हैं। बात मान के चलिए तो हम करीबन शायद फोर्थ या फिफ्थ से दोहों को पढ़ना शुरू कर देते हैं, लेकिन कभी इनको सीरियसली नहीं लेते। देखिए, अगर कोई चीज़ हमें बचपन से सिखाई जा रही है तो उसका काम ये होता है कि वो हमारे अंदर बस जानी चाहिए, ठीक है ना। जैसे बहुत सारी आदतें होती हैं हमारे अंदर हो जाती हैं, हमें बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। तो ये एक तरीका है आपके सिलेबस में ये चीज़ इम्प्लीमेंट करने का कि आप फोर्थ फिफ्थ से अगर कोई चीज़ सीख रहे हो तो उसे आप इस्तेमाल करो, सिर्फ पढ़कर नहीं छोड़ दो। अगर आपको पढ़ के छोड़ने वाली चीज़ होती तो शायद आपके सिलेबस में होती भी नहीं, है ना। तो इसीलिए हम ये चाह रहे हैं कि आप इन दोहों को ताउम्र याद रखिए और उनसे बहुत सारी चीज़ें सीखिए भी। तो इसीलिए इन दोहों के संसार सीरीज़ को शुरू करके हम आपके ज्ञान को का वर्धन कर रहे हैं, यानी कि ज्ञान में वृद्धि कर रहे हैं। तो चलिए कुछ और आज हम दोहे देख लेते हैं। आज हम फिर से आपके लिए कबीर दास जी के दो दोहे लेकर आए, इनको हम देखेंगे और बहुत ही ध्यान से हर एक चीज़ को समझेंगे। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, ये दोहों की सीरीज़ है, इसमें कबीरदास जी के भी दोहे हैं, रहीम दास जी के भी हैं, बिहारी के भी हैं, सबके दोहे हैं। तो चलिए अब फिर से देख लेते हैं आज कबीरदास जी के दोहे। तो दो दोहे लेकर आई हूँ मैं। आज हमारा दोहा नंबर 5 है। तो अभी तक हम कबीरदास जी के 4 दोहे कर चुके हैं, आज हम 5वां दोहा करने जा रहे हैं। देखिए क्या है, धीरे धीरे रे मना धीरे सब कुछ होए, माली सींचे 100 घड़ा ऋतु आए फल होए। तो यहां पर कहते हैं ना कि धीरे धीरे आगे बढ़ते रहिए। क्या होता है, धीरे धीरे आगे बढ़ते रहिए, सब काम हो जाएंगे। पेशेंस रखिए, धीरज रखिए, है ना। तो यहाँ पर कबीरदास जी क्या कह रहे हैं, धीरे धीरे रे मना, यानी कि हमें कोई भी काम हो, ईश्वर की भक्ति हो, कुछ भी हो, हमें जो है वो धीरे धीरे करते रहना चाहिए। ठीक है, जैसे अब आप लोग हैं, आप लोग पढ़ते आ रहे हैं, क्लास 9, 10 सब कुछ पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन आपके लिए कहते हैं कि भाई 10th का रिजल्ट बड़ा मायने रखता है। क्यों? क्योंकि अब आप में से बहुत सारे बच्चे तो ये होंगे कि बहुत पहले से पढ़ लेते हैं, लेकिन कुछ क्या है वो सिर्फ एग्जाम से 2 महीने पहले पढ़ने शुरू करेंगे। ये चीज़ नहीं होती। आपको धीरे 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 सारे काम करने। उसी तरह ईश्वर की भक्ति भी क्या है, हमको धीरे धीरे करती रहनी चाहिए। ये नहीं कि भैया आज सुबह जोड़ के भगवान से प्रार्थना करी, भगवान मुझे ये दे दीजिएगा और आपको शाम तक आपकी झोली में मिल जाए, ऐसा नहीं होता। हर चीज़ अपने समय पर ही होती है। तो वही चीज़ कहा कि धीरे धीरे रे मना, यानी कि जो भी आप काम कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, जो कुछ भी करें, आप धीरे धीरे धीरज के रख कर उसे करते रहिए। धीरे सब कुछ होए, मतलब एक समय जब आएगा तब आपका सब कुछ हो जाएगा। अब इस बात को समझाने के लिए कबीरदास जी ने एक बहुत अच्छा उदाहरण दिया है। क्या कह रहे हैं, माली सींचे 100 घड़ा, ऋतु आए फल होए। अब माली जो है अपने बगीचे में कोई भी उसने फल का पेड़ अगर लगा रखा है, मान लीजिए उसने अमरूद का लगाया है, सेब का लगाया, केले का लगाया, किसी भी चीज़ का लगाया, अब उसमें वो छोटे से जो है ना सींचता रहता है, उसमें पानी देता रहता है। वो छोटा सा पौधा लगाया जब उसमें तो पानी, और सींचते सींचते मतलब उसमें 100-100 घड़े वो अभी तक पानी दे चुका है, ना जाने कितना पानी दे चुका है। लेकिन जब ऋतु आती है, जब यानी कि सही समय आता है, तभी उसमें फल होता है। अब जैसे मान लीजिए अमरूद का समय है, अमरूद का फल आता है जब ठंड होती है। आम में बौर कब आता है, वसंत के समय आता है। लेकिन ये मतलब थोड़ी ना है कि जब वो फल दे रहा है तब तक हम पानी देंगे और जब वो फल नहीं देगा तो हम पानी नहीं देंगे। तो यानी कि माली क्या है, वो बहुत धीरता के साथ जो है अपने बगीचे में लगे फलों के पेड़ों को पानी देता रहता है, लेकिन उस पेड़ में फल तभी आता है जब उसका मौसम होता है। अर्थात यहाँ पर इस उदाहरण के माध्यम से समझाया गया है कि माली की धीरज रखने के कारण और इस निरंतर प्रयास के कारण एक दिन उस पेड़ में फल आ जाता है। ठीक है, अब इसका अर्थ समझते हैं। कबीरदास जी कहते हैं कि रे मन तू धीरज रखो, यानी कि क्या है, धीरज रखो, है ना। धीरज मतलब धैर्यता रखो, क्योंकि धीरज से ही तुम्हें उस पद की प्राप्ति होगी जिसके लिए तुम भक्ति कर रहे हो। यानी कि कोई भी काम अगर तुम कर रहे हो, क्या दिया, धीरे धीरे रे मना, यानी कि अपने मन में धीरज रख के सारे काम को करो, चाहे भक्ति हो, कोई भी काम हो, हर काम में धीरज बहुत जरूरी होता है। धीरज का मतलब होता है पेशेंस, धैर्य। आप कोई भी काम कर रहे हो तो उसके अंदर पेशेंस की जरूरत होती है।
उदाहरण के तौर पर कहते हैं, जिस प्रकार माली हर दिन पानी देता है और खाद देता है, लेकिन जब फल लगने का समय आता है तभी फल लगता है। अब वो पूरे साल जो है पेड़ को पानी भी दे रहा है, खाद भी दे रहा है, निराई गुड़ाई भी कर रहा है, सब कुछ दे रहा है, लेकिन फल कब लगेगा? जब उसका समय आता है। इसीलिए कभी भी भक्ति कर रहे हो तो धीरज रखें, सही से आंतरिक अभ्यास करते रहें, एक दिन सत्य पुरुष के दर्शन जरूर मिलेंगे। तो यहाँ उन्होंने भक्ति के माध्यम से बताया है, लेकिन ये दोहा जो है वो आपके जीवन में करने वाले हर एक काम के लिए धीरज की जरूरत होती है। अब जैसे सिंपल एक तरीका हम आपको बता दें, जैसे आप मैगी बनाते हो, मैगी 2 मिनट्स लगते हैं, 2 मिनट्स लगते हैं ना मैगी, लेकिन उसमें भी आपको पेशेंस रखना पड़ता है। पहले पानी चढ़ाओ, पानी को खौलने दो, तब उसमें मैगी डालो, फिर उसके बाद टेस्ट मेकर डालो, फिर उसके खौलने का इंतज़ार करो, फिर उसके बाद जाकर कहीं वो बनती है। ये तो मैं सिंपल वे से बता रही हूँ, अगर आप थोड़ा सा और इनोवेशन चाहो तो और टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो क्या हुआ, आपको उस मैगी जो आपको टेस्टी है, जो आपको भूख लगी थी, उस भूख से निजात पाने के लिए आपको एटलीस्ट 5 मिनट का तो वेट करना पड़ा ना। बन के तैयार हुई, हल्की सी ठंडी होगी तब तो मुंह में डालोगे ना। तो उस मैगी को बनने और आपके तक मुंह पहुंचने में आपको 5 मिनट का तो धीरज रखना पड़ा। यानी कि आप कोई भी काम करोगे आपको थोड़ा सा पेशेंस के साथ करना चाहिए और समय, सही समय आने पर उसका फल आपको प्राप्त हो ही जाता है। इसलिए हमेशा बिना किसी संशय के, बिना किसी शक शुबा के आपको अपना परिश्रम करते रहना है। फल जब मिलना होगा मिल जाएगा। चलिए अब आते हैं हम अपने अगले दोहे पर। दोहा संख्या 6 है। क्या दिया गया है? रूखा सूखा खाई के ठंडा पानी पीव, देख बिरानी चूपड़ी मन ललचावे जीव। तो क्या कह रहे हैं यहाँ पर कबीरदास जी? पहले जो दोहा है उसका अर्थ समझ लीजिए, फिर पूरा आश्रय समझाती हूँ। रूखा सूखा खाई के, यानी कि जो तुम्हारे पास है उसको खाओ, यानी कि तुम्हारे पास रूखी रोटी है, सूखी सब्जी है, जो कुछ भी है तुम उसको खाओ और ठंडा पानी पियो, यानी कि जो तुम्हारे पास है उसमें संतोष रखो। देख बिरानी चूपड़ी मन ललचावे जी, और अपने मन पर कंट्रोल रखो, क्योंकि दूसरे की चुपड़ी रोटी खा के, तुम्हारे पास तो सूखी रोटी थी, लेकिन दूसरे की अगर चुपड़ी रोटी है जिसमें घी लगा हुआ है, उसको देखकर मन नहीं ललचाना चाहिए, ठीक है। जो तुम्हारे पास है उसी में तुम्हें संतोष करना चाहिए। अब देखिए इसमें यहाँ क्या कहने चाह रहे हैं कबीरदास जी। कबीरदास जी कह रहे हैं कि हमको जो कुछ भी प्राप्त हुआ है, हमें कुछ भी जो भी प्राप्त है वो हमें हमारे परिश्रम के बल पर प्राप्त होता है। किस पे होता है? हम जैसे कर्म कर रहे हैं, जैसा परिश्रम कर रहे हैं, वैसे ही हमें फल मिलता है, ठीक है। अब जो कुछ हमें मिला है हमें उसमें संतोष रखना चाहिए, ठीक। संतोष रखना है जैसे अब आप लोग हैं, आपके पास कोई भी चीज़ है, अब उससे अच्छी किसी के पास होगी तो आप उसको देखकर ललचाओगे और उससे बोरो करने या उससे लेने की कोशिश करोगे। लेकिन ये नहीं, आपके पास जो चीज़ है, ईश्वर ने आपको जो भी प्रदत्त करी है, उसमें आपको संतोष रखना चाहिए और दूसरों की चीज़ों को देखकर उसे पाने की लालसा या क्या कहते हैं, मन में लालच नहीं लाना चाहिए। क्या कह रहे हैं, ईश्वर ने जो कुछ भी दिया है उसी में संतोष करना चाहिए। यदि ईश्वर ने रूखी सूखी दो रोटी ही दी है तो उसे भी खुशी से खाकर ठंडा पानी पीकर सो जाना चाहिए, क्योंकि ईश्वर ने वो अपनी खुशी से दी है, क्योंकि आप उसी के हकदार हैं। दूसरों की घी की चुपड़ी रोटी देखकर मन नहीं ललचाना चाहिए। तो अब बात आती है कि भाई इस दोहे को हम इम्प्लीमेंट कहाँ करेंगे, यानी कि जब कोई व्यक्ति किसी की चीज़ को देखकर ललचाए। अब मान लीजिए आप रास्ते में जा रहे हो, आपके पास में बाइक है, कुछ भी है, तो अरे यार आप बाइक है, दूसरा बढ़िया बाइक लेकर, उसकी बाइक कितनी अच्छी है यार, मुझे मिल जाए तो मज़ा आ जाए। तो यहाँ पर आप इस दोहे को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जो आपके पास है उसमें संतोष नहीं करके आप दूसरों की चीज़ों को पाने के लिए जब लालसा रखते हैं तो उस जगह पर इस दोहे को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थे दोहों के संसार सीरीज के आज के दो दोहे। तो इनको आप अच्छे से मैंने समझाया, कोशिश करिए इन्हें आसपास हो रही चीज़ों के साथ मेल करिए, लेखन में इस्तेमाल करिए, संवाद में इस्तेमाल करिए और अपना प्रभाव स्थापित करिए। और मैं मिलूंगी फिर से अगली बार कुछ नए ज्ञान के साथ में। Thank you for watching, bye bye.